हेलो दोस्तों, इस वीडियो में आज हम लोग बात करेंगे ipl 2021 का जो 19वां मुकाबला Chennai Super King versus Royal Challenger Bangalore के बीच जो दोपहर में खेला जाएगा उसके बारे में। और दोस्तों दोनों टीमों के स्टैट्स के ऊपर पूरी डिटेल एनालिसिस करेंगे और जानेंगे यहाँ से कौन से प्लेयर आप लोग के लिए बेस्ट ऑप्शन रहेंगे स्मॉल लीग के लिए और ग्रैंड लीग के लिए। तो दोस्तों इस मुकाबले में आपको क्रेडिट को लेकर प्रॉब्लम आने वाली है टीम बनाने में, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर जो पिछला मैच की बात करें तो बेंगलोर का प्लेयर्स भी अच्छे फॉर्म में है और चेन्नई सुपर किंग के भी प्लेयर्स अच्छे फॉर्म में हैं। तो प्लेयर अच्छे फॉर्म में होने के कारण दोस्तों इनका क्रेडिट हाई तो है थोड़ा, तो थोड़ी बहुत प्रॉब्लम आएगी दोस्तों क्रेडिट मेंटेन करने में, तो उसके लिए टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। सबसे पहले हम लोग पूरी डिटेल एनालिसिस करेंगे दोनों टीम्स के बारे में, उसके बाद स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग की पूरी बेस्ट कॉम्बिनेशन टीम देखेंगे, वो भी क्रेडिट को मेंटेन करते हुए। तो बात कर लेते हैं डायरेक्ट यहाँ पर एनालिसिस के ऊपर। तो 19वां मुकाबला है जो कि वानखेड़े स्टेडियम मुंबई में खेला जाएगा ये। तो दोस्तों यहाँ पर आपको जैसे पता है कि स्पिन बॉलर से इनको ज़्यादा फेवर नहीं करता है, तो आपको ज़्यादा फोकस फास्ट बॉलर को करना है, क्योंकि फास्ट बॉलर को यहाँ पर अच्छी खासी विकेट मिलती है स्पिन बॉलर के मुताबिक। आगे बढ़ने से पहले मैं कुछ बातें क्लियर कर दूं कि जो चेन्नई सुपर किंग है स्टार्टिंग से ही दोस्तों वानखेड़े में खेल रही है, लेकिन जो आरसीबी टीम है स्टार्टिंग में ये लोग चेन्नई में खेल रहे थे, लेकिन दोस्तों जो पिछला मैच इस ग्राउंड पर ये लोग खेले हैं बहुत ही मतलब धाकड़ फॉर्म में खेले हैं, दोनों को दोनों टीम पिछला मैच इस ग्राउंड पर जीत कर आ रही है। बात कर लेते हैं दोस्तों उसके बाद करंट पिच रिपोर्ट की। तो इस ग्राउंड पर अभी तक आठ मुकाबले खेले गए हैं, जिसमें जो टीम पहले बैटिंग की है तीन बार जीती है और जो टीम चेस की है दोस्तों पाँच बार जीती है। तो इसे देखकर आपको अंदाजा हो गया होगा कि जो भी टीम टॉस जीतेगी वो आपको पहले फील्डिंग करते हुए दिख जाएगी, क्योंकि बाद में यहाँ पर चेस करना बहुत ही ईजी होता है। बात करें एवरेज स्कोर की तो 170 के प्लस आपको एवरेज स्कोर दिख जाएगा, क्योंकि यहाँ पर बैटिंग फ्रेंडली पिच है और लास्ट के कुछ मैचेस में दोस्तों यहाँ पर हाई स्कोरिंग मैच देखने को भी मिला है। हाईएस्ट स्कोर की बात करें तो दोस्तों इक्कीस रन पंजाब बनाया है, लोएस्ट स्कोर 106 रन भी पंजाब बनाया है। स्कोरिंग पैटर्न की बात करें तो देख सकते हैं कि 190 के प्लस सात बार स्कोर जा चुका है और 170 और 190 के बीच में पाँच बार। तो स्कोरिंग पैटर्न को देख के आपको अंदाज़ा हो गया कि हो गया होगा कि यहाँ पर आपको हाई स्कोरिंग मैच देखने को मिलेगा। बात कर लेते हैं दोस्तों उसके बाद तो ये सारी टीम अभी तक इस ग्राउंड पर जीत दर्ज की है। तो दोस्तों जो ये मैं पिच रिपोर्ट बता रहा हूँ ये केवल एक मैच पुरानी है, क्योंकि जो अभी राजस्थान और कोलकाता के बीच मैच हो रहा है दोस्तों वो भी इसी ग्राउंड पर हो रहा है। तो अगर आप ये मैच खत्म होने के बाद ये वीडियो हमारी देख रहे हैं तो मैंने पिच रिपोर्ट डिस्क्रिप्शन में अपडेट कर दिया होगा, आप लोग जल्द से जल्द जाकर देख सकते हैं। बात कर लेते हैं दोस्तों पेस वर्सेस स्पिन की। तो यहाँ पर जैसा मैंने आपको बताया फास्ट बॉलर को अच्छी खासी मदद मिलती है और अभी तक अड़सठ विकेट ले चुके हैं आठ मैच में, और यहाँ पर स्पिन बॉलर और स्पिन बॉलर की बात करें तो ग्यारह विकेट आठ मैच में। रिसेंट के तीन मैच की बात करें तो फास्ट बॉलर 27 विकेट लिए हैं और स्पिन बॉलर केवल 9 विकेट। तो अगर आप स्मॉल लीग में टीम बना रहे हैं तो आपको फास्ट बॉलर पर ज़्यादा फोकस रखना है, और ग्रैंड लीग में बात करें तो ग्रैंड लीग में आप स्पिन बॉलर को अपनी टीम में रख सकते हैं, क्योंकि ग्रैंड लीग में थोड़ी सी रिस्की टीम आपको बनानी पड़ेगी, क्योंकि जब तक से आप ग्रैंड लीग में रिस्क नहीं लेंगे तब तक से विनिंग करना बहुत ही मतलब कह सकते हैं आसान नहीं है। आगे बढ़ने से पहले मैं यहाँ पर बता दूं कि जो भाई लोग भी हमारे चैनल पर नए आए हैं जल्द से जल्द कर लिए चैनल को सब्सक्राइब, ताकि जितने भी मैं वीडियो अपलोड करूंगा उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले जाए, और टेलीग्राम चैनल पर ऐड हो जाइए क्योंकि फाइनल टीम आपको वहीं पर मिलेगी। बात कर ले दोस्तों यहाँ पर कि जो शाम में मुकाबला खेला जाएगा उसकी भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया, तो उसको भी देख लीजिए।
दोनों टीमों के हेड टू हेड कंपेरिजन की बात करें तो अभी तक 26 मैच खेला गया है, जिसमें से चेन्नई सुपर किंग 16 बार बाजी मारी है, आरसीबी 9 बार। तो इसे देखकर आपको ये लग रहा होगा कि चेन्नई के सुपर किंग का पकड़ा बहुत ही भारी है, लेकिन दोस्तों लास्ट सीजन की बात की जाए तो एक मैच आरसीबी जीता था और एक मैच चेन्नई। 2019 में भी दोस्तों इसी तरह एक मैच आरसीबी और एक मैच चेन्नई जीता है। लेकिन इस सीजन की बात करें तो दोस्तों Chennai super king points table पर दूसरे नंबर पर है और आरसीबी दोस्तों अभी तक एक भी मुकाबला नहीं हारा है दोस्तों, चार मुकाबला जीता है और ये पॉइंट्स टेबल पर मतलब पहले पहले नंबर पर है। तो आपको क्या लगता है कौन सी टीम जीतेगी, आप कमेंट करके बताइए। और इस वीडियो में मैंने आप लोग के लिए गिवे भी रखा है, जो कि आपको थोड़ा सा इंतजार करेगा करना पड़ेगा, थोड़ी देर में मैं आपको गिवे का सवाल पूछूंगा। बात कर लेते हैं दोस्तों लास्ट सीजन दो दोनों का दोनों मुकाबला खेला गया उसकी पूरी डिटेल के बारे में। तो इसे देखकर आपको अंदाजा हो जाएगा कि कौन से प्लेयर एक दूसरे के टीम के खिलाफ अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं। तो जो सबसे पहला नाम आता है बेंगलोर की तरफ से देवदत्त पडिक्कल, जो कि पिछले मैच में यह बहुत ही धाकड़ फॉर्म में दिखे थे और इनका रिकॉर्ड दोस्तों ठीक ही ठाक है चेन्नई के खिलाफ। एरन फिंच दोस्तों अभी नहीं खेल रहे थे, इनको इग्नोर करते हैं। कोहली का भी रिकॉर्ड दोस्तों अच्छा है चेन्नई के खिलाफ, देख सकते हैं कि एक में नाइन्टी प्लस नाइन्टी नाबाद स्कोर किए थे और एक में फिफ्टी। एबी डिविलियर्स का भी दोस्तों ठीक ही ठाक स्कोर है। तो इधर से आपको केवल टॉप ऑर्डर पर फोकस रखना है और चेन्नई की तरफ से भी दोस्तों आपको केवल टॉप ऑर्डर पर बैट्समैन पर ज़्यादा फोकस रखना है, क्योंकि जो पिछला मुकाबला दोनों टीम इसी ग्राउंड पर खेल कर आ रही है और दोनों टीम का टॉप ऑर्डर बहुत ही स्ट्रांग है। बात करें तो ऋतुराज गायकवाड़ पिछले मैच में अच्छे फॉर्म में दिखे थे और इनका दोस्तों रिकॉर्ड्स देख सकते हैं पिछले सीजन इनका भी दोस्तों पैंसठ रन बनाए थे। फैफ डुप्लेसिस भी दोस्तों इनका रिकॉर्ड ठीक ही ठाक है दोस्तों यहाँ पर बेंगलोर के खिलाफ। अंबाती रायडू को दोस्तों अच्छा खेलते हैं बेंगलोर के खिलाफ, एक में बयालीस रन एक में उनचालीस रन। और एम एस धोनी भी के दोस्तों ठीक ही ठाक रिकॉर्ड है पिछले सीजन, एक में दस रन और एक में उन्नीस रन नाबाद बनाए थे। बॉलिंग सेक्शन से बात करें तो यहाँ से आरसीबी की तरफ से क्रिस मॉरिस तो अभी बाहर हो चुके हैं, तीन को इग्नोर करते हैं। तो वाशिंगटन सुंदर आप दो मैच में दो विकेट लिए थे, उडाना भी बाहर हो चुके हैं। चहल की बात करें तो इस सीजन चहल का कुछ खास फॉर्म है नहीं और ये पता है कि यहाँ वानखेड़े का पीछे दोस्तों यहाँ पर उतना खास स्पिन को फेवर नहीं करता है। बात करें दोस्तों चेन्नई की बॉलिंग सेक्शन से तो मैं यहाँ से राहुल चहर आपके लिए बेस्ट ऑप्शन रहेंगे और यहाँ से सैम करन, जो कि लास्ट के कुछ मैचेस में भी इन दोनों का परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छा है। बात कर लेते हैं उसके बाद चेन्नई सुपर किंग की क्या रहेगी प्लेइंग इलेवन। तो दोस्तों आपको जैसे पता है कि चेन्नई सुपर किंग अपने प्लेयर्स पर भरोसा करती है और इन इधर से आपको कम ही चेंजेस देखने को मिलेगा। लास्ट मैच में ब्रावो की जगह लुंगी निगिडी को खिलाया गया था, जो कि तीन विकेट चटकाए थे और जो बाकी प्लेइंग इलेवन सेम रहेगी। तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं गिववे के बारे में। तो जो लास्ट मैच में मैंने गिववे रखा था उसकी रिजल्ट मैं अनाउंस कर भी चुका हूं और उसका विनिंग का प्राइस भी मतलब मिल चुका है जो लोग गिववे के विनर थे। तो इस वीडियो में भी मैंने आप लोग के लिए गिववे रखा था, थोड़ी सी इंतजार कर लीजिए, मैं आपको सवाल पूछूंगा, बहुत ही ईजी, केवल उसको आपको सही जवाब देना है। जो भी भाई लोग दोस्तों अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर दीजिए, एनालिसिस अच्छी लग रही होगी तो लाइक जरूर कर दीजिएगा दोस्तों वीडियो को।
बात कर लेते हैं दोस्तों उसके बाद प्रीवियस चार मैचेस की पूरी पूरी रिकॉर्ड्स जो इसी सीजन खेला गया। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था ग्रैंड लीग की टीम्स वाले वीडियो में जब चेन्नई का मैच था कि ऋतुराज गायकवाड़ एक ना मैच एक मैच एक ना एक मैच ऐसा आएगा जिसमें बहुत ही तगड़ा परफॉर्मेंस करेंगे, वो कि दोस्तों पिछला मैच था 64 रन इन्होंने बनाया था। बात करें फैफ डुप्लेसिस नाबाद फिफ्टी नाइन्टी फाइव रन बनाए थे और मोइन अली दोस्तों 25 रन। तो आपको केवल टॉप ऑर्डर पर ज़्यादा फोकस रखना है दोस्तों, Ruturaj Gaikwad, Faf du Plessis, Moeen Ali और नीचे से बात करें तो एम एस धोनी को आप ले सकते हैं, क्योंकि ये पिछले सीजन मतलब पिछले मैच की बात करें तो अपने आप को बैटिंग सेक्शन में प्रमोट किए थे, तो हो सके दोस्तों इस मैच में भी पहले बैटिंग करने आ सकते हैं। और रविंद्र जडेजा पिछले मैच में केवल एक बॉल में छः रन बनाए थे, तो आप इनको ग्रैंड लीग में ही ट्राई कीजिएगा। बात करते हैं दोस्तों उसके बाद बॉलिंग सेक्शन से। तो बॉलिंग सेक्शन से इधर से मैं आपको केवल तीन बॉलर्स का नाम बताऊंगा, एक दोस्तों दीपक चहर, दूसरे सैम करन और तीसरे दोस्तों लुंगी निगिडी। ये तीन फास्ट बॉलर पर आपको ज़्यादा फोकस रखना है टीम बनाते समय, क्योंकि दीपक चहर चार मैच में आठ विकेट लिए हैं, लुंगी निगिडी दोस्तों पिछले मैच खेले थे तीन विकेट चटकाए हैं और सैम करन की बात करें तो ये भी आपको स्टार्टिंग से चालीस पैंतालीस पॉइंट्स दिला रहे हैं। बात करें मोहन अली का तो आपको लेना ही है क्योंकि ये ऑलराउंडर सेक्शन से है और यहाँ से रविंद्र जडेजा ऑलराउंडर सेक्शन से है, शार्दुल ठाकुर कुछ खास इन फॉर्म फॉर्म में नहीं है, तो आप इग्नोर इनको केवल ग्रैंड लीग में ट्राई कीजिएगा, स्मॉल लीग में इग्नोर कर सकते हैं। लास्ट ईयर की बात करें तो दोस्तों Faf du Plessis batting section से सबसे ज़्यादा रन स्कोर किए थे और बॉलिंग सेक्शन से सैम करन सबसे ज़्यादा विकेट लिए थे। उसके बाद बात कर लेते हैं दोस्तों आरसीबी की क्या रहेगी प्लेइंग इलेवन। तो उससे पहले दोस्तों अब हम लोग बात कर लेते हैं गिवे के बारे में, जो कि बहुत सारे लोग इंतजार कर रहे होंगे। तो इस मैच का गिवे का सवाल है दोस्तों, कौन सा ऑलराउंडर और कौन सा बैट्समैन और कौन सा बॉलर सबसे ज़्यादा पॉइंट्स देगा इस मैच में। तो आपको केवल तीन प्लेयर्स के कमेंट करने हैं। उसके बाद जो अगली वीडियो रहेगी उसमें मैं गिवे का रिजल्ट अनाउंस करूँगा और फिर आपको प्राइज़ भी मिल जाएगा। बात कर लेते हैं तो इधर से भी आपको कोई चेंजेस देखने को नहीं मिलेगा। पिछले मैच में केवल एक चेंजेस हुआ था, क्योंकि दोस्तों ये वानखेड़े का पिच है तो यहाँ पर फास्ट बॉलर को खिलाना जरूरी है। तो यहाँ पर केन रिचर्डसन पिछले मैच में खेले थे और ये अच्छा बॉलिंग भी किए थे और जो बाकी प्लेइंग इलेवन रहेगी दोस्तों सेम रहेगी। बात कर लेते हैं उसके बाद यहाँ पर प्रीवियस चार मैचेस की पूरी पूरी रिकॉर्ड। तो जैसा कि आपको पता है कि चेन्नई का भी टॉप ऑर्डर पिछले मैच में स्ट्रॉन्ग मतलब मतलब चेन्नई का भी टॉप ऑर्डर पिछले मैच में तगड़ा बैटिंग किया था, जो कि इसी ग्राउंड पर खेला था, और आरसीबी का भी टॉप ऑर्डर पिछले मैच में अच्छा परफॉर्मेंस किया था, जो कि इसी ग्राउंड पर वानखेड़े में खेला था। तो विराट कोहली और देवदत्त पडिक्कल पिछले मैच में आउट ही नहीं हुए थे और यही लोग दोस्तों मैच जिताकर आ गए थे। तो विराट कोहली 72 रन नाबाद बनाए थे और देवदत्त पडिक्कल 101 रन। तो ये दोनों प्लेयर्स आपके लिए बेस्ट ऑप्शन रहेंगे। एबी डिविलियर्स को पिछले मैच में मौका नहीं मिला था, ना ही ग्लेन मैक्सवेल को। बात करें बॉलिंग सेक्शन से तो इधर से मैं आपको तीन बॉलर्स के नाम बताऊंगा जिनको आपको लेना ही लेना है, कि काइल जेमिसन दोस्तों और हर्षल पटेल और मोहम्मद सिराज। हर्षल पटेल को तो दोस्तों आपको ड्रॉप करना ही नहीं है स्मॉल लीग में, क्योंकि ये मिनिमम दो विकेट तो हर मैच में ले ही रहे हैं और पहले मैच में दोस्तों पाँच विकेट चटकाए हैं, तो आपके लिए बेस्ट ऑप्शन रहने वाले हैं इस मैच के लिए। बात करें तो चहल को आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हैं, स्मॉल लीग में आप इनको इग्नोर भी कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों ये वानखेड़े का पीछे और इनका क्रेडिट क्रेडिट भी दोस्तों कम हो चुका है क्योंकि ये विकेट नहीं ले रहे हैं। बात कर लेते हैं लास्ट ईयर के रिकॉर्ड्स, तो देवदत्त पडिक्कल सबसे ज़्यादा रन स्कोर किए थे और बॉलिंग सेक्शन से चहल, लेकिन इस सीजन चहल का कुछ खास फॉर्म है नहीं।
उसके बाद बात कर लेते हैं की प्लेयर्स के ऊपर। तो चेन्नई की तरफ से मैंने चार की प्लेयर्स को यहाँ पर ऐड किया है। सबसे पहले दोस्तों ऋतुराज गायकवाड़, जो कि पिछले सीजन मतलब पिछले मैच में अच्छे फॉर्म में दिखे हैं। फैफ डुप्लेसिस दोस्तों पिछले मैच में इन्होंने भी नाबाद दोस्तों बहुत ही तगड़ा 90 प्लस स्कोर किया था। मोइन अली दोस्तों पिछले मैच में बॉलिंग बैटिंग तो किए थे, लेकिन बॉलिंग भी से भी विकेट चटकाए थे। तो मतलब विकेट, हाँ यहाँ से मैं आपको सिंपली बता दूं कि जो मोइन अली है दोस्तों बैटिंग करने तो तीसरे नंबर पर आ ही जाते हैं, साथ ही में बॉलिंग भी दो या तीन ओवर करते हैं। तो ऑलराउंडर ये ऐसे हैं जो कि आपको अच्छे खासे पॉइंट्स दिलाएंगे, तो आप इनको स्मॉल लीग में कैप्टन भी बना सकते हैं। दीपक चहर की बात करें तो दोस्तों दीपक चहर चार मैच में आठ विकेट ले चुके हैं और आपके लिए बेस्ट ऑप्शन रहेंगे और इनका रिकॉर्ड दोस्तों बेंगलोर के खिलाफ अच्छा रहा है। बात करें इधर से तो दोस्तों रॉयल चैलेंजर बेंगलोर की तरफ से देवदत्त पडिक्कल, विराट कोहली जो कि पिछले मैच में नॉट आउट थे, फिर ग्लेन मैक्सवेल और हर्षल पटेल। मैं यहाँ से एबी डिविलियर्स को ऐड नहीं कर रहा हूँ क्योंकि दोस्तों एक तो एबी डिविलियर्स का रिकॉर्ड है दोस्तों मतलब चेन्नई के खिलाफ कुछ खास है नहीं, और वैसे भी दोस्तों बैटिंग करने बहुत ही नीचे आते हैं। ये होगी दोस्तों अब पूरी डिटेल एनालिसिस। अब बात करते हैं दोस्तों हम लोग टीम्स के ऊपर। तो दोस्तों अब हम लोग यहाँ बात कर लेते हैं टीम्स के ऊपर। तो सबसे पहले हम लोग स्मॉल लीग की टीम्स के ऊपर बात करेंगे, उसके बाद दोस्तों ग्रैंड लीग की टीम। तो दोस्तों यहाँ पर आगे बढ़ने से पहले अभी तक मैं जो लोग सब्सक्राइब नहीं किए हैं जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोस्तों, मैं आप ही लोग के फायदे के लिए बोल रहा हूँ। और टेलीग्राम चैनल पर दोस्तों जल्द से जल्द ऐड हो जाए, क्योंकि फाइनल टीम आपको वहीं पर मिलेगी टॉस के बाद। अगर कोई भी चेंजेस होता है तो मैं आपको वहाँ पर अपडेट जरूर कर दूंगा मैच से पहले। और दोस्तों आपको वीडियो से पहले वहाँ पर गिवअवे का रिजल्ट भी मैं अनाउंस कर देता हूँ, कभी कभी मैं भूल जाता हूँ। तो बात कर लेते हैं ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए अब स्मॉल लीग की टीम के ऊपर। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे बॉलिंग सेक्शन से। तो बॉलिंग सेक्शन से यहाँ से आपको पता है कि वानखेड़े का पीछे, तो यहाँ पर आपको फास्ट बॉलर पर ज़्यादा फोकस करना है। तो मैंने अपनी टीम में यहाँ से हर्षल पटेल को लिया, जो कि इनका स्टार्टिंग में क्रेडिट आठ का था, लेकिन अभी आप लोग देखिएगा तो नौ का क्रेडिट हो गया, क्योंकि ये बहुत ही तगड़े पॉइंट्स दिला रहे हैं हर मैच में। बात करें मैंने राहुल दीपक चहर को मैंने लिया है, जो कि ये ये भी दोस्तों मतलब चार मैच में आठ विकेट ले चुके हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया। और इस मैच के लिए आपके लिए बेस्ट ऑप्शन रहेंगे क्योंकि इनका बेंगलोर के खिलाफ भी अच्छा रिकॉर्ड्स है। नीचे से मैंने लिया है लुंगी निगिडी को और मोहम्मद सिराज को। मोहम्मद सिराज दोस्तों पिछले मैच में तीन विकेट लिए हैं और लुंगी निगिडी दोस्तों पिछले मैच में तीन विकेट। और ये लोग दोस्तों मतलब स्ट्राइक बॉलर है दोनों टीम की तरफ से, और डेथ ओवर में भी बॉलिंग करेंगे और पावर प्ले में भी, तो मेरे हिसाब से ये बेस्ट ऑप्शन रहेंगे। तो यहाँ से मैं चार बॉलर के साथ जा रहा हूँ अपने स्मॉल लीग की टीम में। ऑलराउंडर सेक्शन से बात करें तो मैंने ग्लेन मैक्सवेल को लिया और मोइन अली को लिया है। मोइन अली को मैंने इसलिए लिया क्योंकि बैटिंग और बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूट करेंगे, ग्लेन मैक्सवेल भी बैटिंग और बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूट करेंगे। तो आपको स्मॉल लीग में इनको तो ड्रॉप करना ही नहीं है। देख ही सकते हैं कि दोनों को 83 83% लोगों ने लिया अपनी टीम में। अब बात कर लेते हैं दोस्तों सैम करन की। तो सैम करन दोस्तों यहाँ से आप लोग देख सकते हैं कि ये स्टार्टिंग से अच्छे खासे पॉइंट्स दिला रहे हैं हर मैच में। अभी मैं आपको दिखा देता हूँ, देख लीजिए दोस्तों स्टार्टिंग से ही अच्छे खासे पॉइंट्स दिला रहे हैं, लेकिन फिर भी इनको बहुत सारे लोग इग्नोर कर रहे हैं। तो आप इनको ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हैं, रविंद्र जडेजा को भी ग्रैंड लीग में। फिलहाल तो जैसा कि आपको पता है कि मैं स्मॉल लीग में बिल्कुल भी रिस्क लेने के लिए नहीं बोलता हूँ, क्योंकि दोस्तों स्मॉल लीग में अगर आप रिस्क लेते हैं तो ऐसे प्लेयर पर रिस्क लीजिए जिस पर आपको पूरा भरोसा हो। तो अभी मैं आपको बताऊंगा किस हिसाब से आपको यहाँ पर टीम बनानी है। तो यहाँ से बॉलिंग और ऑलराउंडर सेक्शन से हम लोग बात कर चुके हैं। अब बात करते हैं बैटिंग सेक्शन से। तो बैटिंग सेक्शन से मैं यहाँ से लिया हूँ देवदत्त पडिक्कल को, नीचे से ऋतुराज गायकवाड़ को।
दोनों टीम की तरफ से बेस्ट ओपनर को मैंने लिया है देवदत्त पडिक्कल, ऋतुराज गायकवाड़, जो कि पिछले मैच में दोनों को दोनों अच्छे फॉर्म में हैं और इसी ग्राउंड पर दोस्तों दोनों को दोनों प्लेयर खेले थे पिछले मैच में। फिर मैं लूंगा यहाँ से विराट कोहली को और फैफ डुप्लेसिस को। बात कर लेते हैं विकेट कीपर सेक्शन से, तो मैंने यहाँ से एम एस धोनी को ले रहा हूँ। बात करें यहाँ से मैंने डिविलियर्स को इसीलिए ड्रॉप कर रहा हूँ अपने स्मॉल लीग की टीम में, क्योंकि दोस्तों एक तो जो बेंगलोर का टॉप ऑर्डर है बहुत ही स्ट्रॉन्ग है और इनको पिछले मैच में बैटिंग करने का मौका भी नहीं मिला था। तो अगर दोस्तों इस मैच में भी मौका नहीं मिलेगा तो फिर हमारा दस क्रेडिट बर्बाद हो जाएगा। तो यहाँ से मैं अच्छे बैट्समैन, अच्छे ऑलराउंडर और अच्छे बॉलर लेने के कारण मैं केवल एक यहाँ से अच्छा मतलब कह सकते हैं विकेट कीपर को ड्रॉप कर रहा हूँ। ये ज़्यादा नुकसान भी नहीं है दोस्तों, क्योंकि एम एस धोनी अपने आप को बैटिंग करने में प्रमोट कर रहे हैं और एबी डिविलियर्स दोस्तों आपको पता है कि मैक्सवेल के बाद भी आते हैं बैटिंग करने। अब दोस्तों बात कर लेते हैं यहाँ पर टीम प्रीव्यू की, मतलब टीम प्रीव्यू नहीं, यहाँ पर कैप्टन वाइस कैप्टन की। तो कैप्टन में बनाऊंगा यहाँ से मोहन अली को और वाइस कैप्टन बनाऊंगा ग्लेन मैक्सवेल को। आप यहाँ से विराट कोहली और फैफ डुप्लेसिस को भी बना सकते हैं, लेकिन मैं इनको इसलिए नहीं बना रहा हूँ क्योंकि मान लीजिए दोस्तों विराट कोहली जल्दी आउट हो जाएंगे तो फिर ये तो बॉलिंग तो करेंगे नहीं, तो इनका पॉइंट्स तो उतना खासा आपको मिलेगा नहीं। और बात करें मोहन अली और ग्लेन मैक्सवेल को, ये लोग बैटिंग करने तीसरे नंबर पर आएंगे दोनों के दोनों दोनों टीम की तरफ से, और मोहन अली दो या तीन ओवर बॉलिंग भी करेंगे और मैक्सवेल भी दोस्तों बॉलिंग करेंगे। तो इधर से हम लोग दो तरफा फायदा है कि अगर ये बॉलिंग करेंगे और बैटिंग करेंगे दोनों तरफ से पॉइंट्स आपको दिलाएंगे। तो ये होगी दोस्तों मेरी फाइनल स्मॉल लीग की टीम। अब बात कर लेते हैं दोस्तों टीम की प्रीव्यू के ऊपर। तो दोस्तों ये मेरी स्मॉल लीग की टीम की प्रीव्यू है। तो यहाँ से आप लोग देख सकते हैं कि मैंने कैप्टन बनाया है यहाँ से मोहन अली को और वाइस कैप्टन में मैक्सवेल को बनाया हूँ, और यहाँ से मैंने तीन बॉलर्स को लिया हूँ ऑलराउंडर को मिलाकर चेन्नई की तरफ से, और तीन बॉलर्स को मैंने लिया हूँ ऑलराउंडर को मिलाकर आरसीबी की तरफ से। और यहाँ से मैंने विराट कोहली, देवदत्त पडिक्कल और मैक्सवेल तीनों को तीनों जो लाइन से बैटिंग करने आएंगे उनको मैंने ले लिया है। इधर से फैफ डुप्लेसिस, ऋतुराज गायकवाड़ और मोहन अली जो कि तीनों के तीनों टॉप ऑर्डर के तीनों के बैट्समैन को ले लिया है। यहाँ से मैंने क्रेडिट मेंटेन करने के लिए एबी डिविलियर्स को ड्रॉप कर रहा हूँ, जो कि मेरे हिसाब से कुछ उतना मतलब कह सकते हैं कि अच्छा ही ऑप्शन है, मैं इनको ड्रॉप कर रहा हूँ क्योंकि एबी डिविलियर्स बैटिंग भी करने नीचे आते हैं। अब बात कर लेते हैं दोस्तों ग्रैंड लीग की टीम्स के ऊपर। तो ग्रैंड लीग में ये यहाँ से मैंने सिंपली एबी डिविलियर्स को लिया है, इनको मैंने कैप्टन बनाया है। और ये जो मैं टीम बना रहा हूँ दोस्तों मिडिल ऑर्डर को फेवर करते हुए बना रहा हूँ। केवल मैंने यहाँ से एक ओपनर को लिया है जो कि ऋतुराज गायकवाड़ है और इधर से विराट कोहली। बात करें तो मैंने यहाँ से देवदत्त पडिक्कल को ड्रॉप किया है और यहाँ से मैंने फैफ डुप्लेसिस को ड्रॉप किया है। फैफ डुप्लेसिस की जगह पर मैंने एबी डिविलियर्स को लिया अपनी टीम में ग्रैंड लीग की और इनको मैं कैप्टन बना रहा हूँ। वाइस कैप्टन मैं सुरेश रैना को बना रहा हूँ जो कि बैटिंग करने थोड़े नीचे आते हैं। इस मैच में इस टीम में मैंने अंबाती रायडू को लिया क्योंकि दोस्तों अंबाती रायडू की बात करें तो इनका रिकॉर्ड्स आरसीबी के खिलाफ बहुत ही स्ट्रॉन्ग है। नीचे से बात करें तो मैंने बॉलिंग सेक्शन से मैंने केवल एक चेंजेस किया है, यहाँ से काइल जमीसन को मैंने लिया है मोहम्मद सिराज की जगह पर, और मैं यहाँ से सैम करन को ले रहा हूँ जो कि स्टार्टिंग से अच्छे पॉइंट्स दिला रहे हैं। तो ये मेरी फाइनल मतलब ग्रैंड लीग की टीम कॉम्बिनेशन रहेगी। और जैसा कि आपको पता है कि मैं आठ या नौ घंटे पहले ग्रैंड लीग की टीम वाले वीडियो अपलोड करता हूँ, तो उस वीडियो को भी आप जरूर देखिएगा और गिव में दोस्तों पार्टिसिपेट कीजिए, इसी तरह सपोर्ट दिखाइए, मैं आपको इससे भी बेहतरीन टीम आपको प्रोवाइड करूँगा। तो दोस्तों वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अभी तक देख रहे हैं तो चैनल को जरूर कर लीजिएगा सब्सक्राइब और टेलीग्राम चैनल पर जल्द से जल्द ऐड हो जाइए। धन्यवाद दोस्तों।